Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे एक इम्पॉर्टेंट जानकारी शेयर करेंगे जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा व्यूअर्स हमारे कंफ्यूज रहते हैं कि आखिर हमारे प्लांट्स में ये हो क्या रहा है। उससे पहले ये एक ब्यूटीफुल बटरफ्लाई गार्डन में आई हुई है, तो इसको देख लेते हैं। ये है Eastern Bath White Butterfly जो कि बहुत प्यारी है। इसको बाथ बटरफ्लाई भी कह देते हैं, बाथ वाइट बटरफ्लाई भी कह देते हैं। बाकी हमारे गार्डन में काफ़ी तितलियां आती हैं और वीडियो हमने शेयर की हुई है विद नेम, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। हर तरह की तितलियां हमारे गार्डन में आती हैं क्योंकि हर तरह के फूल हम ग्रो करना पसंद करते हैं। तो आते हैं अपने टॉपिक पर। तो आज हम आपको कुछ ऐसे कीटों के बारे में बताएंगे, ऐसे इंसेक्ट के बारे में बताएंगे जिनका आपको पता नहीं होता है। कभी-कभी आपको पत्तियों पर या तो कुछ कटिंग दिखाई देती है या आपको ऐसा दिखाई देता है कि अरे हमारा जो plant है उसकी पत्तियां कोई खा रहा है, लेकिन आपको वहाँ पे ना तो कोई Caterpillar दिखाई देगा ना लार्वा दिखाई देगा, कुछ आपको वहाँ दिखाई नहीं देता है, इंसेक्ट भी आपको कोई दिखाई नहीं देता है। आप सोचते हैं पता नहीं कौन हमारे गार्डन की पत्तियाँ खा रहा है। तो ये है Atractomorpha जो कि एक इंसेक्ट है, Grasshopper फैमिली से आता है, तो आप इसको Grasshopper कह सकते हैं। तो ये जो होते हैं, ये जो पत्तियां होती हैं, चाहे वो अमरूद की पत्तियां हों, चाहे वो गुलाब की पत्तियां हों, चाहे वो सदाबहार की पत्तियां हों, किसी भी plant की जो लीव्स होती हैं, मोगरा पर भी बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं। तो उनको ये ऐसे नहीं खाएंगे कि ये साइड से खाना शुरू करेंगे, ये सेंटर में उसके इस तरह से कुछ अलग ही भाषा लिख देते हैं जो आपको शायद समझ में ना आए। हमें तो समझ में नहीं आ रही है, लेकिन हमारे काफ़ी व्यूअर्स सोचते हैं कि पता नहीं ये कौन सा इंसेक्ट है जो हमारे गार्डन की पत्तियां खा रहा है। तो गुआवा में आपने देखा अभी अमरूद की पत्तियां और ये है गुलाब की पत्ती जिस पे बहुत ही खूबसूरत जेड अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है जो कि बहुत ही स्टाइलिश वे में लिखा हुआ है। और आप इधर देखेंगे ये जिगजैग भी इन्होंने ही बनाया है। तो अगर पत्तियों पे आपको कुछ इस तरह का दिखाई दे तो समझ जाइए कि ये Grasshopper का काम है, और वो भी जो पतला वाला बारीक वाला Grasshopper है वो। तो इसको हटाने का सबसे अच्छा तरीका है, कुछ लोग इसको मार देते हैं लेकिन मारना नहीं चाहिए क्योंकि ये भी हमारी तरह एक जीव है, इसमें भी जान होती है। इसको हटाने का सबसे अच्छा तरीका है, इसको किसी कपड़े से आप पकड़िए और गार्डन से दूर फेंक दीजिए, फिर ये लौटकर वापस नहीं आते हैं। और आप इनको जब पकड़ने जाते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा उछल कूद करते हैं, तो बहुत ध्यान से इनको पकड़िए और गार्डन से दूर फेंक दीजिए। तो ये आपको ज़्यादातर गर्मियों में और रेनी सीज़न में देखने के लिए मिलेंगे, जो कि आपके गार्डन की पत्तियां खा जाएंगे, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। अब आते हैं दूसरी लीफ कटिंग पर, जो कि आपको अक्सर देखने के लिए मिलता ही होगा, लेकिन आप इसको भी देखकर नहीं समझ पाते होंगे कि ये किसने किया है, क्योंकि जो Caterpillar होता है वो इस तरह से पत्तियों को कट नहीं करता है। ये बहुत ही खूबसूरती से राउंड शेप में कट किया जाता है और पूरी की पूरी जो पत्ती है वो गायब हो जाती है।
और ये अटैक आपको ज़्यादातर विंका में यानी सदाबहार में या रोज़ में, रोज़ प्लांट में बहुत ज़्यादा अटैक होता है ये, या फिर जो जितने भी सॉफ्ट लीव्स वाले प्लांट होते हैं उसमें ऐसा हो जाता है। हमारे एक व्यूअर ने दो फ़ोटो शेयर किए थे, जो कि एक विंका प्लांट का था और एक ये रोज़ प्लांट का था, तो दोनों में ही ऐसा हो रखा था। तो ये जो काम होता है ये होता है एक लीफ कटर बी का, जिसको Leaf Cuttting Bee भी कहते हैं। ये एक सॉलिटरी बी होती है। सॉलिटरी बीज वो होती हैं जो अकेला रहना पसंद करती हैं, यानी कि मधुमक्खियों की तरह इनके मधुमक्खी के छत्ते नहीं होते हैं, बी हाइव्स नहीं होते हैं, ये कॉलोनी में नहीं रहती हैं, ये अकेला रहना पसंद करती हैं और होल्स में अपना घर बनाती हैं। छोटे-छोटे होल्स होते हैं, उसमें ले जाकर ये ख़ास तौर पर गुलाब की पत्तियां ही कटिंग करके ले जाती हैं, या फिर इनको सॉफ्ट पत्तियां जो भी मिल जाती हैं, जैसे रोटी या चपाती का रोल बनाते हैं उस तरह से ये उस होल में ले जाकर रखती रहती हैं। फिर जब इसका अच्छे से घर बन जाता है उसमें ये एक अंडा देती हैं और साथ में ये कुछ शहद भी रख देती हैं फूलों का। उससे क्या होगा, जब अंडे में से बच्चा निकलता है, Caterpillar निकलता है, तो उससे वो शहद खाता रहता है अंदर ही अंदर, और फिर उसमें से वो प्यूपा बन जाता है और फिर वो बाहर आता है एक ब्यूटीफुल Leaf Cuttr Bee बनकर, यानी कि ये इसमें से ही निकलकर मधुमक्खी बनकर ही बाहर आएगा। और बाहर से भी ये उस पत्ती को पत्ती से बंद कर देती हैं गेट, तो जिससे इनका बच्चा जो है, जो अंडा है वो सेफ रहेगा। और एक घर में ये एक ही अंडा देती हैं, इस तरह से इनका ये काम होता है। एक Blue Banded Bee भी हमने शेयर की थी, वो वीडियो आपने शायद नहीं देखी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियो मिल जाएगी, आप ज़रूर चेक कीजिए। तो वो भी सॉलिटरी बी होती है, यानी कि मधुमक्खियों के अलावा भी कई ऐसी बीज़ होती हैं जो कि अकेला रहना पसंद करती हैं। लेकिन हमारे काफ़ी व्यूअर्स बी के नाम पर केवल हनी बी को ही जानते हैं, यानी मधुमक्खी जो शहद बनाती है बस उसको ही जानते हैं। तो ऐसा नहीं है, सॉलिटरी बीज़ भी होती हैं जो अकेला रहना पसंद करती हैं। मधुमक्खी के छत्ते की तरह इनका घर नहीं होता है, ना ही ये उसकी तरह शहद इकट्ठा करती हैं। ये बस नेक्टर जो होता है, फूलों का रस, वो पीती हैं और बस इसी तरह पॉलिनेशन करती हैं। ये बेस्ट पॉलिनेटर्स माने गए हैं, यानी कि ये पॉलिनेशन में बहुत मदद करते हैं, बहुत अच्छे पॉलिनेटर्स होते हैं और कृषि में इनका बहुत ज़्यादा योगदान है। तो अगर आपको ये दिखाई दें तो इनको बिल्कुल मारना नहीं है, इनकी बचाव करना है आपको। तो ये थोड़ी सी ही पत्तियां खाएंगी बस, ज़्यादा नहीं खाएंगी और फिर से आपके प्लांट्स हरे भरे हो जाएंगे, तो उसमें परेशान नहीं होना है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिए। Thank you.